राश्ट्री शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिछन परिशत के केंद्री शैक्षिक प्राध्योगती संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा पस्तुत है भारत की लोग कथाएं श्रंखला के अंतरगत कुमाओं की एक लोग कथा पंडित जी का देवता बहुत पुरानी बात है बढ़कोट गहों में एक पंडित जी रहते थे पंडित जी अपने जजमानों के घर जाकर पूजा पाट करवाते और भेट में मिला सामान पोटली में बांद कर लोट आते पंडित जी घर का काम काज करती पंडित जी तो बड़ी भली और थी पर एक खराबी थी उसमें वो बड़ी चटोरी थी पंडित जी घर में ना होती तो वो खूब पक्वान बनाती और खापी कर लंबी तानती पंडित जी घर लोटते तो बामनी ओ बामनी कहा हो भागवती कब से पुकार रहा हूँ आई महराज आई आपके हाथ पर धोने के लिए पानी ला रही थी सो ज़रा देर हो गई लाइए पोटली मुझे दीचे लो पोटली सभाल कर ले जाना विशनूर हरी विशनूर हरी विशनूर हरी वामनी अब खाना निकालो बहुत भूख लगी है ये लिजए खाना ये क्या बस चार रोटिया पर मैं तो रोज काफी समान लाता हूँ अब क्या बताओ महराज जैसे ही मैं खाना तयार करके रखती हूँ एक भूख ना जाने कहां से आकर सब खाना ले जाता है बस चार रोटिया जो मैं छुपा कर रखती हूँ रह जाती है यानि इसके अलावा तुम्हारे ले भी कुछ नहीं है नहीं महराज अच्छा तो हम दोनों तो दो रोटि खा लेंगे क्या करें जैसे हरी की इच्छा रोज यही होता पंडित जी बेचारे दो रोटि खा कर संतोष कर लेते धीरे धीरे पंडित जी का छेरीर कमजोर होने लगा उधर पंड काइन थी क्यों पड़ कोई अंतरी नहीं पड़ रहा था आँखर पड़ता भी क्यों वो तमाम पक्वान तो खाती ही थी उपर से पंडित जी के साथ दो रूटियां भी खाती थी काफी दिन ऐसे ही चलता रहा फिर पंडित जी को शक होने लगा वो सूचने लगे अरे मैं तो घर में दो रूटियों के अलावा जजमानों के यहां भी कुछ फल फूल खाता हूँ फिर भी कमजोर होता जा रहा हूँ बामनी? रे बामनी तो दो ही रूटियां खाती है मगर उसका स्वास्य दिन पर दिन अच्छा होता जा रहा आच्छा आज छुपकर देखूँ यह रहस से क्या है बामनी? बामनी? मैं जा रहा हूँ शाम तक लोटूंगा अच्छा महराज, जल्दी आना? यह जगा ठीक है यही छुपचाता हूँ इस संधेरे कुने में यहां से सारा घर दिकाई देता है और मुझ पर किसी की नजर भी नहीं पड़ेगी बस यही ठीक है पंडी जी तो गए अब अपनी राम रसोई शिरू करती हूँ आज क्या क्या पका हूँ आज? हाँ, हल्बा, धेरों मेवे डाल कर और पूरी, आलू की कचोड़ी, रायता, गदू की सबसी और, और, इनने की मीठी चटनी पस मजा जाएगा अरे हाँ, पंडी जी के नाम की चार रोटियां तो भूली ही जा रही थी तो ये चार रोटियां पंडी जी की और बामनी की अरे, वही दो पंडी जी की और दो बामनी की अच्छा, तो ये बात है खुद तरमाल उडाय जाते हैं और मुझ बेचारे को दो सूखी रोटियां तो ये है भूत आज भगाता हूँ इस भूत को आज मैं भी मज़ा चखाऊंगा पंडी ताइन को पंडी ताइन में हलुआ, पूडी, कचोडी, रायता, चट्नी अरे भई, मेरे तो मुझ में पानी आ गया और चार रोटियां भी पकाई चार रोटियां तो रख दी एक तरफ और पकवान खुद खाने लगी मज़ा आ गया, बड़ा अच्छा बना बड़ा सपन है हाई हाई, हलुए में कितने किश्मिश बादाम डाले हैं और पूडियां कैसी पूली पूली हैं और कचोडियां हाई हाई, क्या खुश्बू है सापाद, इक कण भी नहीं बचा अब चल्दी से रुसोई सास कर दूँ पंडिची आते ही होगी आता हूँ, आता हूँ और तेजी करनी का मसा चकाता हूँ पेचारे पंडिची उन्हें कितना गुसा आ रहा है सुनें, पंडिची अब क्या करते हैं एक तम चुद बामनी, अरे ओ बामनी कहा हो, ठक गया आज तो आई महराज अरे, आज तो आप बहुँ जल्दी लोटा है सब ठीक तो है ठीक नहीं है बामनी शरीर अजीब सा लग रहा है लगता है आज मेरे शरीर में देवता पकट होंगे तो कैसे महराज अरे, पंडिताइन मेरे दादा और पिता जी के शरीर में भी आते थे हमारे कुल देवता लगता है वही आज मेरे शरीर में आएंगे बड़े चमतकारी देवता है ऐसी ऐसी बाते जान लेते हैं जो कोई नहीं जान सकता अच्छा है आज भूत का रहसे भी पता चलिजाएगा भूत? नहीं, मैं देवता की आरती के लिए दूखती पलाती हूँ ठहर जा तुष्टा रारी, मैं आ गया हूँ शमा करो देवता, शमा करो तू पंड़ जी को धोखा देती है नित पकवान पकाती है खुद उनको खा जाती है और भूत का नाम लगाती है शमा करो देवता, शमा घर बेखी मौज उडाती है पंड़ को तू वहकाती है बोल, तुझे क्या दंड दिया जाए शमा करो देवता, हम मनुश्य है ना समझ है तुम देवता हो, हम एक शमा करो बोल, तुझे भस्ग कर दूँगा नहीं माराज नहीं, ऐसा ना करता बोल, अब ऐसा करेगी पता नहीं है तुझको तु इस पाप का भारी दंड भरेगी नहीं माराज, अबसे मैं पंड़ जी को खाना खिलाए बिना पानी तक नहीं प्यूँगी मा की कसम, बाप की कसम, गाय की कसम अब ऐसी खलती नहीं करोगी शमा करें देवता, क्रोत त्याग दे जा, तुझे शमा करते हैं पर खबरदार, और इस ऐसी गलती दुबारा ना करना नहीं तो तुझे भस्म करतेंगी नहीं रेता, आप ऐसी गलती नहीं, नहीं होगी आप शान्त होकर चाहिए अच्छा, ये बाच है, समझाते हैं पर याद रखना नहीं नहीं देवता, आप शान्त होकर परस्तान करें अजे, बामनी, तुम आँखें बंद किये हाथ जोड़े क्यों बैटी हो अरे महराज, आपके शरीर में तो बड़ा चमतकारी देवता आया जिसने मुझे सही रास्ता दिखाया तो तुम्हारा भूत भागा की नहीं बिल्कुल भाग गया महराज देवता ने उससे छुटकारा ही दिला दिया तो ठीक है, अब खाना खिलाओ लाओ वो चार रोटिया, दो हमारी, दो तुमारी अरे महराज, और खाना पकाती हो, बस अभी आई सुना तुम्हे दोस्तो, पंडित जी के देवता ने पंडिताइन का भूत कैसे भगाया खैर, भूत और देवता दोनों से छुटकारा पाकर आशा है, पंडित जी और पंडिताइन सदा सुख से रहे होंगे पंडित जी का देवता, अभी आप सुन रहे थे कुमाओं की ये लोग का था इसका नाच्य रूपांतर किया मधु जोशी ने भाग लेने वाले कलाकार सतीश महाजन, कीमती आनन और विज्या राजदा धन्यांकन दीपक पांडे, निर्माण सयोप वंदना निकम, निर्माण एवं प्रस्तुती पगुदयाल खटर तथा परियूजना निर्देशन दॉक्टर एलजी सुमित्रा